देखिए चावल का एक एक दाना कैसे खिला खिला बना है। jeera rice बनाने वक्त अगर आपको भी दिक्कत आती है, चावल आपस में चिपक जाते हैं या फिर एकदम चिपचिपा सा हो जाता है, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज इस jeera rice को हम पूरे टिप्स और ट्रिक और एक सही माप के साथ बनाएंगे ताकि आपको इसे बनाने में कोई भी परेशानी ना आए। तो चलिए बिना देरी किए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो एकदम खिला खिला jeera rice बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप बासमती चावल लिए हैं। अगर आप वज़न में देखते हैं तो लगभग ये ढाई सौ ग्राम है। घर की कोई भी एक कटोरी, कप या ग्लास को सेट कर लीजिए, उसी से हम चावल और पानी दोनों ही चीज़ों को नाप कर लेंगे। अब सबसे पहले इसमें पानी डालकर हल्के हाथों से रब करते हुए चावल को लगभग तीन से चार पानी से अच्छे से धोकर साफ़ करेंगे ताकि इसके ऊपर जो भी डस्ट वगैरह लगा हो वो पूरी तरह से निकल जाए। देखिए पानी कितना ज़्यादा क्लाउडी हो चुका है। तो अब इसे फेंक कर चावल को मैंने चार पानी से और धो लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें ज़रूरत के अनुसार पानी डालकर चावल को आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये फूल कर थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। इनकेस अगर आप जल्दी में हैं तो आप इसे सिर्फ पंद्रह मिनट भी रख सकते हैं। मुझे यहाँ पे पूरा आधा घंटा हो चुका है और अब ये चावल अच्छे से भीग चुके हैं। तो अब jeera rice बनाने के लिए सबसे पहले एक भारी तले की कढ़ाई को गर्म करके मैंने इसमें दो बड़ा चम्मच घी डाला है। घी में बने हुए jeera rice में एक अलग सा ही स्वाद और खुशबू आता है, तो ध्यान रखिएगा कि इसे हमें घी में ही बनाना है, तेल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। घी के गर्म होते ही इसमें हम एक छोटी चम्मच जीरा, साथ में कुछ खड़े मसाले भी डालेंगे। तो मैंने इसमें एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची और तीन लौंग डाला है। ध्यान रखिएगा कि इन खड़े मसालों को हमें जलाना बिल्कुल भी नहीं है। मीडियम फ्लेम पर इन मसालों को सिर्फ बीस से तीस सेकंड के लिए भुनेंगे। देखिए जीरा अच्छे से भुनकर इसका कलर जो है ना वो चेंज होने लगा है। तो अब इसमें हम चावल डालेंगे। तो चावल में जितना भी पानी था उसे मैंने निकाल दिया है। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पर हल्के हाथों से चलाते हुए घी के साथ चावल को लगभग आधा से एक मिनट के लिए भुनेंगे। बस ध्यान रखिएगा कि चावल को हमें एकदम आराम से धीरे-धीरे चलाना है ताकि इसके जो दाने हैं वो टूटे नहीं। तो चावल को मैंने सिर्फ एक मिनट के लिए भून लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो जिस भी कप या कटोरी से नाप कर हमने चावल लिया है, सेम उसी से नाप कर चावल का दो गुना इसमें हम पानी डालेंगे। तो एक कप चावल के लिए मैंने यहाँ पे दो कप गर्म पानी डाला है। एक बार हल्के हाथों से मिलाने के बाद अब इसमें हम स्वाद के अनुसार आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे। चावल का एक एक दाना खिला खिला और अलग अलग बने, इसके लिए इसमें हम एक छोटी चम्मच नींबू का रस भी डालेंगे। एक बार सभी चीज़ों को आपस में मिला लेने के बाद अब इसे हम ढक कर पकाएंगे। गर्म पानी डालने की वजह से देखिए इसमें बहुत ही जल्दी उबाल भी आने लगा है। तो अब इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को मीडियम पे करके ढक कर इसे लगभग हम आठ से दस मिनट के लिए पकने देंगे, या फिर जब तक कि चावल में जितना भी पानी है वो पूरी तरह से सूख नहीं जाता।
मीडियम फ्लेम पर चावल को पकाते हुए मुझे यहाँ पे लगभग सात से आठ मिनट हो चुके हैं और अब आप देखिए पानी जो है ना वो चावल के लेवल तक आ चुका है। तो इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को एकदम लो करके चावल को सिर्फ दो मिनट के लिए और पकाएंगे। इसे पकाते हुए मुझे यहाँ पे पूरे दस मिनट हो चुके हैं। तो अब ढक्कन हटाकर चावल को एक बार चेक करेंगे। देखिए इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है, तो गैस को तुरंत ऑफ करेंगे और ढक कर इसे लगभग दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसमें जो भी स्टीम है ना उससे चावल अच्छे से पककर सॉफ्ट हो जाए। मुझे यहाँ पे पूरे दस मिनट हो चुके हैं और अब आप देखिए चावल का एक एक दाना कैसे खिल चुका है। ये बिल्कुल भी चिपचिपा या फिर स्टिकी नहीं है। चावल का एक एक दाना खिला खिला और अलग अलग है। तो अब सर्व करने से पहले इसमें हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि चावल को हमें बहुत ज़्यादा चलाना बिल्कुल भी नहीं है, नहीं तो चावल के जो दाने हैं ना वो टूटने लगेंगे। और देखिए चावल भी अच्छे से पके हुए हैं, ये बहुत ही आसानी से मैश हो गया। इस गर्मा गर्म jeera rice को आप अपने मनपसंद किसी भी दाल, छोले, राजमा, किसी भी सब्जी, मटन, चिकन या फिर अंडा करी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो एक बार मेरे तरीके से इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और अपने चैनल Shivani's kitchen को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अपने प्यारे प्यारे कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।